ये आकाशवाणी है। स्वाधीनता की अमर-गाथा प्रस्तुत है देश की स्वाधीनता के लिए किए गए त्याग, बलिदान और संघर्ष की अनगिनत सुनी अनसुनी कहानियों पर केंद्रित हमारा ये विशेष धारावाहिक स्वाधीनता की अमर-गाथा। लेखक हैं डॉक्टर हरि कृष्ण देवसरे और निर्देशक वीरेन मुंशी। आज सुनते हैं इस धारावाहिक की 18वीं कड़ी।
मातृभूमि की बलिवेदी पर हंसते हंसते, मातृभूमि की बलिवेदी पर हंसते हंसते, चढ़ा गए जो शीश वीर बलिदानी, चढ़ा गए जो शीश वीर बलिदानी, छाती पर लिख गए वो ही काल की आजादी की अमर कहानी, आजादी की अमर कहानी, अमर कहानी, अमर कहानी, अमर कहानी, अमर कहानी।
ब्रिटिश सरकार ने भारत के वैधानिक सुधारों पर एक रिपोर्ट पेश करने का काम एक कमीशन को सौंपा। कमीशन के अध्यक्ष थे इंग्लैंड के प्रसिद्ध वकील सर जॉन साइमन। इसमें 7 सदस्य थे, लेकिन सभी अंग्रेज थे। भारतीय सदस्य एक भी न था। ये बात देश के लिए बड़ी अपमानजनक थी। साइमन कमीशन के इरादों पर भी भारतवासियों का संदेह था, क्योंकि स्पष्ट था कि कमीशन वही रिपोर्ट पेश करेगा जो ब्रिटिश सरकार चाहेगी। उसका इरादा उस पत्र से भी स्पष्ट हो जाता है जो भारत सचिव लॉर्ड बर्कनहेड ने वाइसरॉय लॉर्ड इरविन को लिखा था।
अगर आप कमीशन का प्रयोग राजनैतिक सौदा करने अथवा स्वराज पार्टी में और अधिक फूट डालने के लिए कर सकें और इस प्रयोग से आपको यदि राजनैतिक सौदा करने में किसी प्रकार की सहायता मिल सके तो आप अवश्य करें और सरकार आपकी सहायता करेगी।
वास्तव में साइमन कमीशन का गठन ये कहकर किया गया था कि ये भारत के भाग्य का निर्णय करेगा, किंतु ये सब दिखावा था। इसे तो दरअसल भारतीयों को बहुसंख्यक और अल्पसंख्यक वर्गों में बांटकर आपस में लड़ाने के लिए भेजा गया था। ब्रिटिश सरकार के सचिव लॉर्ड बर्कनहेड ने कमीशन को सलाह दी थी।
आप लोग कमीशन का बहिष्कार न करने वाले प्रत्येक स्तर के व्यक्ति से मिलें, विशेष रूप से अछूतों और मुसलमानों से जरूर मिलते रहें।
मैं उन मुसलमानों के साथ प्रत्येक भेंट का व्यापक प्रचार करना चाहता हूं जो उनके प्रतिनिधि माने जा सकने वाले हैं। इससे हमारी नीति स्पष्ट तरीके से सामने आ जाती है। इस नीति का लक्ष्य बहुसंख्य हिंदुओं के दिलों पर यह डर बैठाना है कि मुसलमानों ने कमीशन पर प्रभाव स्थापित कर लिया है और संभव है कि कमीशन पूरी तरह से हिंदू विरोधी रिपोर्ट पेश करे।
साइमन कमीशन का देश के सभी नेताओं ने विरोध किया। मोतीलाल नेहरू ने कहा,
ये तो आंखों में धूल झोंकने का एक तरीका है।
एनी बेसेंट ने कहा,
ये कमीशन जले पर नमक छिड़कना नहीं तो और क्या है।
3 फरवरी 1928 को सर जॉन साइमन के साथ 7 सदस्यीय कमीशन मुंबई उतरा। सारे देश में साइमन कमीशन का विरोध शुरू हो गया।
Simon Commission! Simon Commission! Simon Commission!
जहां जहां साइमन कमीशन गया वहां वहां साइमन कमीशन वापस जाओ के नारों और काले झंडे तथा हड़तालों से उसका स्वागत किया गया। पटना में साइमन कमीशन के सामने उसके समर्थन में नारे लगाने के लिए सरकार ने कुछ किराए के प्रदर्शनकारी बुलाए थे, लेकिन जब विरोधी जुलूस वहां पहुंचा तो वे सब किराए के प्रदर्शनकारी भी विरोधी जुलूस में शामिल हो गए। अंग्रेज पुलिस भौचक्की होकर ये दृश्य देखती रह गई। साइमन कमीशन के विरोध में जुलूसों और सभाओं पर पुलिस ने लाठियां चलाईं। इन लाठियों से कितने ही लोगों को चोटें आईं। पंडित गोविंद वल्लभ पंत, जवाहरलाल नेहरू जैसे कई नेता घायल हो गए। 20 अक्टूबर 1928 साइमन कमीशन लाहौर पहुंचा। कमीशन का वहां विरोध करने वाले जुलूस का नेतृत्व किया था लाला लाजपत राय ने।
Simon Commission! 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 Simon Commission!
Police के लाठीचार्ज से लाला लाजपत राय सहित बहुत से लोग घायल हो गए। लाला लाजपत राय पहले से ही बीमार थे। लाठियों की मार से वे बुरी तरह घायल हो गए। कुछ सप्ताह बाद उनका निधन हो गया।
लाला लाजपत राय के निधन से सारे देश में शोक छा गया। साथ ही अंग्रेज हुकूमत के प्रति नफरत और क्रोध एकदम भड़क उठा। लाला लाजपत राय के अंतिम शब्द थे,
मेरे ऊपर जो लाठियों के हमले किए गए हैं, वही एक दिन ब्रिटिश साम्राज्य के ताबूत में कीले साबित होंगी।
लाला लाजपत राय भारतीय स्वाधीनता आंदोलन के एक अप्रतिम महारथी थे। उनका व्यक्तित्व राजनीति, धर्म, संस्कृति, समाज सुधार आदि गुणों का एक अद्भुत समन्वय था। वे सच्चे अर्थों में एक राष्ट्रवादी नेता थे। लाला लाजपत राय की मृत्यु के समय क्रांतिकारी समिति के कई सदस्य लाहौर में मौजूद थे। उन्होंने जल्दी से अपनी एक सभा बुलाई। उसमें ये तय हुआ कि क्योंकि सारे भारतवर्ष की मांग है, इसलिए लाला लाजपत राय की मृत्यु का बदला लिया जाए। लाहौर के बाद जब साइमन कमीशन लखनऊ पहुंचा तो वहां जवाहरलाल नेहरू और गोविंद वल्लभ पंत के नेतृत्व में जुलूस निकालकर विरोध प्रकट किया गया। पुलिस ने इस जुलूस पर भी दमन चक्र चलाया। उसका हाल जवाहरलाल नेहरू ने अपनी मेरी कहानी पुस्तक में इस तरह लिखा है।
पुलिस के घुड़सवार एकदम से हमारे ऊपर आ गए और हमारे जुलूस में आगे खड़े लोगों से वो एक ही छलांग में टकरा गए। लेकिन हम वहीं डटे रहे और चूंकि हम हटते हुए दिखाई नहीं दिए तो पुलिस को उसी दम घोड़ों को रोक देना पड़ा। घोड़े पिछले पैरों पर खड़े रह गए। उनके अगले पैर हमारे सिरों पर लटकते हुए हिल रहे थे और फिर हम पर पैदल और घुड़सवार दोनों पुलिस जवानों की लाठियां पड़ने लगी। वो बहुत भयंकर मार थी। मुझे सिर्फ इतना ही ख्याल रहा कि मुझे अपनी जगह पर ही खड़ा रहना चाहिए। मार से मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया। कभी कभी मन ही मन गुस्सा और उलट कर मारने का ख्याल भी आया। मैंने सोचा कि अपने सामने के पुलिस अफसर को गिराकर घोड़े पर खुद चढ़ जाऊं, यह कितना आसान था, मगर लंबे अरसे की तालीम और अनुशासन ने काम किया। इसके अलावा मैं अच्छी तरह जानता था कि अगर हमारी तरफ से कुछ भी मुकाबला हुआ तो ये भीषण दुर्घटना हो जाएगी, जिसमें हमारे आदमी बड़ी तादाद में गोलियों से भून दिए जाएंगे।
जब साइमन कमीशन देश के विभिन्न हिस्सों का दौरा कर रहा था, उन्हीं दिनों कलकत्ता में मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ। इस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज और डोमिनियन स्टेट्स यानी औपनिवेशिक राज्यों की स्थापना को लेकर काफी बहस हुई, किंतु युवा नेताओं का दल इस प्रस्ताव का विरोध कर रहा था। इसमें प्रमुख थे सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू और श्रीनिवास आयंगार। अंत में गांधी जी के कहने पर विवाद तो खत्म हुआ, पर निर्णय कुछ न हो सका। उधर क्रांतिकारी दल ने तय किया कि लाला लाजपत राय की हत्या के लिए जिम्मेदार पुलिस अफसर पर हमला किया जाए। इस काम के लिए 4 व्यक्ति नियुक्त हुए: चंद्रशेखर आजाद, शिवराम राजगुरु, भगत सिंह और जयगोपाल। 15 दिसंबर 1928 शाम 4 बजे घटनास्थल पर राजगुरु को छोड़कर बाकी सब लोग साइकिल से पहुंचे। जैसे ही एक पुलिस अफसर सैंडर्स मोटरसाइकिल पर निकला, राजगुरु ने उस पर फायर किया।
शाबाश राजगुरु, तेरा निशाना ठीक बैठा। अब मेरा निशाना देख। चलो निकल लो यहां से।
भगत सिंह, वो सिपाही हमारे पीछे पीछे भागता आ रहा है, लगता है उसने हमें देख लिया है।
तो अब हमारा निशाना भी देख ले।
इस हमले में अंग्रेज अफसर स्कॉट की जगह सैंडर्स मारा गया था। इस हत्याकांड की खबर मिलते ही पूरे पंजाब की पुलिस चौकन्नी हो गई। हत्यारों की तलाश चारों तरफ होने लगी। लेकिन भगत सिंह ने अपने केश कटवाए, दुर्गा भाभी ने अपने बच्चे को गोद में लिया और राजगुरु उनके अर्दली बने। भगत सिंह ने सूट बूट पहना, हैट लगाया और दुर्गा भाभी के साथ प्रथम श्रेणी के रेल डिब्बे में अर्दली राजगुरु के साथ लाहौर से निकल गए।
उधर चंद्रशेखर आजाद तीर्थयात्रियों की टोली के साथ पंडा बनकर निकल गए। पंजाब पुलिस हाथ मलती रह गई।
ओ भाई अमीर चंद,
हाँ हाँ ओम प्रकाश।
देख जरा उधर दीवार पर कोई नया नोटिस इश्तिहार लगा है क्या?
अरे आवाज धीमी कर, आहिस्ता बोल आहिस्ता।
क्यों?
पुलिस इन दिनों क्रांतिकारियों को सूंघती फिर रही है।
अरे आ तो आ इधर।
हाँ
ये इश्तिहार तो हिंदी में है, चल तू पढ़ उसे।
चल, अरे इधर उधर देखते रहना। हाँ
हाँ मैं देख रहा हूँ, तू पढ़।
ओम प्रकाश, इसको लगाया है हिंदुस्तानी समाजवादी गणतंत्र सेना ने।
अच्छा,
हाँ लिखा है, हाँ, नौकरशाही सावधान, जेपी सैंडर्स की हत्या से लाला लाजपत राय की हत्या का बदला ले लिया गया है। हाँ, और लिखा है, ये विचार कर कितना दुख होता है कि एक साधारण अफसर के दुष्ट हाथों से देश की 30 करोड़ जनता के सम्मानित एक नेता पर हमला कर उसकी हत्या कर दी गई।
बिल्कुल सही बात।
और लिखा है, ये राष्ट्र का अपमान और हिंदुस्तानी नवयुवकों और पुरुषों के लिए एक चुनौती थी। आज दुनिया ने देख लिया है कि भारत की जनता प्राणहीन नहीं है, भारतीयों का खून जमा नहीं है, वो देश की रक्षा के लिए अपने प्राणों की बाजी लगा सकते हैं।
और हाँ ठीक लिखा है, बिल्कुल ठीक लिखा है। हमारे नौजवानों की ताकत का अंग्रेजी हुकूमत को अभी शायद पता नहीं।
अच्छा अच्छा, अब किसको, चलो चलो यहां से, चलो चलो।
भगत सिंह और दूसरे क्रांतिकारियों ने मिलकर दिल्ली में लेजिस्लेटिव असेंबली पर बम फेंकने की योजना बनाई। योजना ये थी कि भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त मिलकर बम फेंकेंगे और दो अन्य लोग उन्हें वहां से बचा कर निकालने का काम करेंगे।
नहीं आजाद भाई, मुझे कुछ कहना है।
हाँ कहो भगत सिंह।
देखिए, जहां तक इस स्कीम की बात है कि मैं और बटुकेश्वर दत्त मिलकर असेंबली में बम फेंकें, मुझे मंजूर है। लेकिन इस स्कीम के बाद वाली बात पसंद नहीं आई मुझे।
वो क्या?
यही कि दो लोग असेंबली से हमें बचाकर निकाल लाएं।
लेकिन तुम दोनों को अकेले वहां से निकलने में मुश्किल हो सकती है। वैसे तुम
नहीं आजाद जी, आप मेरी बात समझिए। मैं वहां से निकलने की बजाय गिरफ्तारी देना चाहता हूं।
कैसी बात करते हो भगत सिंह? गिरफ्तारी का मतलब समझते हो ना? सैंडर्स हत्याकांड के सिलसिले में पुलिस तुम्हें ढूंढ रही है, पकड़े जाने पर फांसी हो सकती है। लेकिन हमें, देश को अभी तुम्हारी जरूरत है।
यही तो हम लोगों के साथ मुश्किल है। हम लोग पकड़े जाने और बलिदान देने के ख्याल से बेचैन हो उठते हैं, इमोशनल हो जाते हैं।
जबकि चंद्रशेखर भाई, देश में जागृति पैदा करने के लिए बलिदान देना जरूरी है।
देखो भाई, क्रांति दल के नेता जो सोचते हैं, जो कुछ चाहते हैं, मैंने बता दिया। आगे तुम्हें वही करना है जिसको तुम ठीक समझो।
मैं गिरफ्तारी दूंगा, बटुकेश्वर भी इसके लिए तैयार हो जाएगा।
अच्छा, तो वही करो।
8 अप्रैल 1929 भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त केंद्रीय असेंबली हॉल की दर्शक दीर्घा में पहुंच चुके थे। उन्हें कहा गया था कि बम फेंकते समय वे ध्यान रखें कि किसी व्यक्ति के जीवन को कोई हानि न हो। बम फेंकने के बाद अपनी बात समझाने के लिए पर्चे फेंके जाएं। उस समय असेंबली के सभापति विट्ठल भाई पटेल थे और पब्लिक सेफ्टी बिल पर बहस चल रही थी। असेंबली के अध्यक्ष मिस्टर शूस्टर अभी अपना फैसला सुनाने ही वाले थे कि दर्शक गैलरी से एक भयानक बम गिरा। बम मिस्टर शूस्टर की कुर्सी के ठीक पीछे गिरा था। बम फटते ही पूरे हॉल में धुआं भर गया। मिस्टर शूस्टर इतना घबरा गया कि अपनी मेज के पीछे घुसकर छिप गया। सभी सदस्य भयभीत और हक्के बक्के रह गए। फिर एक और बम फेंका गया। इसके साथ ही बटुकेश्वर दत्त ने पर्चे फेंके। भगत सिंह ने अपनी पिस्तौल से दो फायर भी किए। पूरे असेंबली हॉल में घबराहट, भगदड़ और शोर मच गया। पंडित मोतीलाल नेहरू, विट्ठल भाई पटेल, पंडित मदन मोहन मालवीय और मोहम्मद अली जिन्ना शांत भाव से जहां बैठे थे वहीं बैठे रहे। भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने दर्शक गैलरी से नारे लगाए।
इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद, साम्राज्यवाद का नाश हो, साम्राज्यवाद का नाश हो, वंदे मातरम, वंदे मातरम।
दर्शक गैलरी खाली हो गई थी, लेकिन भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त निर्भय होकर वहीं खड़े रहे। तभी अंग्रेज पुलिस सार्जेंट टेरी वहां आया।
तुम लोगों ने किया ये सब?
इनकलाब जिंदाबाद, साम्राज्यवाद का नाश हो।
अरेस्ट देम, गिरफ्तार कर लो इनको।
उसके लिए तो हम खड़े हैं, वरना कब के गायब हो जाते और तुम कुछ ना कर पाते। डरो मत, ये पिस्तौल तुम्हारे ऊपर नहीं चलेगी।
भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त गिरफ्तार हो गए। उनके द्वारा जो नारे लगाए गए वो देश के बच्चे बच्चे की जुबान पर चढ़ गए। स्वतंत्रता आंदोलन में इनकलाब जिंदाबाद नारे के प्रवर्तक भगत सिंह ही थे। उनका मानना था कि आजादी के लिए पूरे देश में इनकलाब लाना होगा।
इसके बाद से स्वतंत्रता आंदोलन में इनकलाब जिंदाबाद का नारा लोग सारे जुलूसों में लगाने लगे। वंदे मातरम के बाद हमारी राजनीति में ये दूसरा महत्वपूर्ण नारा था, जिसका घोष करते करते लोग अंग्रेज सरकार की लाठियों और गोलियों की मार को हंसते हंसते झेल जाते थे।
अरे ओम प्रकाश भाई, अरे सवेरे सवेरे कैसे? हाँ आओ, बैठो बैठो बैठो, चाय पियोगे?
हाँ हाँ, अरे यार अमीर चंद, चाय वाय बाद में, पहले तू ये अखबार पढ़ के सुना।
<laughs> हाँ।
इसमें आज क्या लिखा है?
अरे कल सुना है दिल्ली की असेंबली में भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने बम फोड़ा है।
ओफो, पहले तो अखबार पढ़ के सुना ले।
ला ला ला। अरे और खबर तो वही है। हाँ, लिखा है जिस वक्त हॉल में धुआं भर गया तो उसी वक्त दर्शक गैलरी से पर्चे भी फेंके गए। सरकार इन पर्चों को आम जनता तक नहीं पहुंचने देना चाहती थी, लेकिन अखबार के एक संवाददाता ने धमाके के तुरंत बाद एक पर्चा उठाकर रख लिया था। उस पर्चे का मजमून यहाँ ज्यों का त्यों छपा है।
हाँ हाँ, पढ़ पढ़ पढ़, क्या लिखा है?
लिखा है, हाँ, हिंदुस्तान समाजवादी गणतंत्र सेना, बहरों को सुनाने के लिए ऊंची आवाज की जरूरत होती है। फ्रांस के शहीद वेला के ये शब्द क्या हमारे लिए जरूरी नहीं बन गए हैं? शासन सुधारों के नाम पर ब्रिटिश हुकूमत द्वारा पिछले 10 सालों से हमारा जो अपमान किया जा रहा है उसकी कहानी हम दोहराना नहीं चाहते।
हाँ हाँ हाँ, पढ़ पढ़ पढ़, आगे पढ़ो आगे पढ़ो।
लिखा है, हम ये साफ कर देना चाहते हैं कि कुछ लोग साइमन कमीशन के द्वारा सुधारों के नाम पर झूठे टुकड़े मिलने की आशा लगाए बैठे हैं और उससे मिलने वाली ताज़ा हड्डियों के बंटवारे के लिए झगड़ा कर रहे हैं।
हम्म
इसी समय सरकार भी भारतीय जनता पर और दमनकारी कानून लादती जा रही है।
और क्या,
हाँ, इन बेहद उत्तेजक परिस्थितियों में हिंदुस्तान समाजवादी गणतंत्र सेना ने पूर्ण गंभीरता से अपनी सेना को ये कार्य करने का आदेश दिया है, हाँ, जिससे कानून का ये अपमानजनक मजाक बंद हो।
सही बात, बिल्कुल सही बात,
हाँ, विदेशी सरकार की शोषक नौकरशाही चाहे जो करे, परंतु उसका नग्न रूप जनता के सामने लाना बहुत जरूरी है।
ठीक लिखा है, बिल्कुल ठीक लिखा है, और काम भी सही किया है।
हाँ,
अरे बम मारने के लिए नहीं, सिर्फ धमाका और धुआं फैलाने के लिए फेंका गया था।
ठीक कहा।
देखो आगे आगे भी कुछ लिखा है क्या?
हाँ हाँ, ओम प्रकाश भाई लिखा है, हम इस पाठ पर जोर देना चाहते हैं जिसे कि इतिहास ने अनेक बार दोहराया है कि व्यक्तियों की हत्या कर डालना आसान है, तुम विचारों की हत्या नहीं कर सकते।
पढ़ो।
बड़े बड़े साम्राज्य नष्ट हो गए जबकि विचार जीवित रहे। वाह। फ्रांस के ब्रुआ और रूस के जार समाप्त हो गए जबकि क्रांतिकारी विजय की सफलता के साथ आगे बढ़ते रहे।
वाह वाह, क्या बात है, बहुत सच बात कही।
वाह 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 वाह। हाँ, और आगे लिखा है, हम मनुष्य के जीवन को पवित्र समझते हैं।
पढ़ो।
हम ऐसे उज्जवल भविष्य में विश्वास रखते हैं जिसमें प्रत्येक व्यक्ति पूर्ण शांति और स्वतंत्रता का उपभोग करेगा। हम मानव रक्त को बहाने की अपनी विवशता पर दुखी हैं, परंतु क्रांति द्वारा मनुष्यों का बलिदान आवश्यक है। इंकलाब जिंदाबाद,
जिंदाबाद भाई, जिंदाबाद जिंदाबाद।
जिंदाबाद। वाह वाह वाह।
भाई अमीर चंद, आप जरा सोच कि हमारे नेता जो इन क्रांतिकारियों की बुराई करते हैं वो क्या ठीक है?
हाँ भाई ओम प्रकाश।
मुझे बता कि उन्हें अगर क्रांति का रास्ता अपनाना पड़ा तो क्यों?
हाँ,
क्या विदेशी हुकूमत जिम्मेदार नहीं है?
अरे सो तो है ओम प्रकाश भाई, पर वो बैरी है।
तो फिर ठीक है, बहरों को सुनाने के लिए तो तेज आवाज में बोलना ही पड़ेगा। इसमें गलत क्या है भाई?
बिल्कुल ठीक कहते हो।
भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त की गिरफ्तारी के बाद ब्रिटिश सरकार ने क्रांतिकारियों की धरपकड़ बड़े पैमाने पर शुरू कर दी। उन्हें पकड़वाने और नौकरशाही की शाबाशी और इनाम पाने के लालच में भारतीय लोग भी सहयोगी बने। कुछ पकड़े हुए लोग मुखबिर बन गए। जयचंद और मीर जाफर की लगाई गद्दारी की बेल एक बार फिर से फल फूल उठी। इसके साथ ही पकड़े गए क्रांतिकारियों पर मुकदमे भी शुरू हो गए। कांग्रेस का 45वां अधिवेशन 25 से 31 दिसंबर 1929 को लाहौर में रावी के किनारे आयोजित किया गया था। यह अधिवेशन कई दृष्टियों से महत्वपूर्ण था। पहला तो ये कि इसकी अध्यक्षता के लिए तीन नाम आए, गांधी जी, सरदार पटेल और जवाहरलाल नेहरू। गांधी जी को 10 मत मिले, पटेल को 5 और जवाहरलाल नेहरू को 3। लेकिन गांधी जी ने अपना नाम वापस ले लिया। पटेल से भी उन्होंने अपना नाम वापस करवा दिया।
इस तरह नवयुवकों के प्रिय नेता जवाहरलाल नेहरू को अध्यक्ष बनवाकर गांधी जी ने कांग्रेस में नई पीढ़ी को महत्व दिया। इस सम्मेलन की दूसरी महत्वपूर्ण बात थी पूर्ण स्वाधीनता की मांग। 31 दिसंबर 1929 को ठीक रात के 12 बजे पूर्ण स्वाधीनता की मांग का प्रस्ताव तालियों और हर्षोल्लास के साथ स्वीकार किया गया। सारा पंडाल आनंद की उमंग से नाच उठा, लगा जैसे सारा देश स्वतंत्र हो गया है। इनकलाब जिंदाबाद के नारे के साथ इस रात तिरंगा झंडा फहराया गया और ये निश्चय किया गया कि हर वर्ष 26 जनवरी को स्वाधीनता दिवस मनाया जाएगा।
विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, झंडा ऊंचा रहे हमारा, सदा सत्य बरसाने वाला, प्रेम सुधा सरसाने वाला, वीरों को हर्षाने वाला, मातृभूमि का तन मन सारा, झंडा ऊंचा रहे हमारा, विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, झंडा ऊंचा रहे हमारा।
इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद।
पूर्ण स्वाधीनता की मांग करते हुए जो प्रस्ताव स्वीकार किया गया था उसमें कहा गया था,
हमारी आस्था है कि अन्य देशों की तरह भारतवासियों का ये जन्मसिद्ध अधिकार है कि वे स्वाधीनता प्राप्त करें, अपने परिश्रम के फल का उपयोग करें और जीवन की आवश्यकताएं पूरी करें, ताकि विकास की समस्त सुविधाएं उन्हें मिल सके। हमारा ये भी विश्वास है कि यदि सरकार जनता के इन अधिकारों को छीनकर उसका दमन करती है तो जनता को ये भी अधिकार है कि वो सरकार को समाप्त कर दे या बदल दे। भारत में अंग्रेज सरकार ने भारतवासियों की सिर्फ स्वतंत्रता का ही अपहरण नहीं किया, बल्कि उसने जनता का शोषण करना अपना अधिकार बना लिया है। उसने आर्थिक, राजनीतिक और सांस्कृतिक दृष्टि से देश को तहस नहस कर दिया है। हमारी ये भी आस्था है कि भारत को ब्रिटेन से संबंध विच्छेद कर पूर्ण स्वाधीनता की प्राप्ति करनी चाहिए।
26 जनवरी 1930 को सारे देश में स्वाधीनता दिवस मनाया गया। जुलूस निकाले गए। इससे लोगों में नया जोश आया। दिसंबर 1929 के अंत में हुई लाहौर कांग्रेस में सीमा प्रांत से भी बहुत से लोगों ने आकर हिस्सा लिया था। यूं इससे पहले सीमा प्रांत से खान अब्दुल गफ्फार खां कांग्रेस के अधिवेशनों में भाग लिया करते थे, लेकिन लाहौर कांग्रेस में वहां से नवयुवकों का एक बड़ा दल आया था। वे लाहौर कांग्रेस में ये संदेश देकर गए कि आजादी की लड़ाई में वे भी सारे हिंदुस्तान के साथ हैं।
लाहौर कांग्रेस में पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव पास हो गया तो इसका देश की जनता और सरकार दोनों पर गहरा असर पड़ा। सारे देश में एक नया जोश तथा उत्साह पैदा हो चुका था। जगह जगह जुलूस निकाले जा रहे थे। तिरंगा झंडा लेकर लोग इनकलाब जिंदाबाद के नारे लगा रहे थे।
विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, झंडा ऊंचा रहे हमारा, सदा सत्य बरसाने वाला, प्रेम सुधा सरसाने वाला, वीरों को हर्षाने वाला, मातृभूमि का तन मन सारा, झंडा ऊंचा रहे हमारा, विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, झंडा ऊंचा रहे हमारा।
सारे देश में आंदोलन तेज हो गया था। अब देश को एक साथ जगाना था, सबको साथ लेकर चलना था। अब ऐसी कोशिश करनी थी कि ब्रिटिश सरकार के हाथ पैर फूल जाएं और वो देश की व्यवस्था संभालने में अपने को कमजोर महसूस करे। इसी समय गांधी जी ने रचनात्मक और संगठनात्मक कार्यक्रम तेज कर दिया था।
सिद्धेश्वर जी, आप तो अहमदाबाद से लौटे हैं, कहिए क्या समाचार है? सुना है कांग्रेस कार्यकारिणी समिति ने गांधी जी को सत्याग्रह शुरू करने या ना करने का अधिकार दे दिया है।
विश्वनाथ भाई, आपने ठीक ही सुना है, पर देश की जनता में इस वक्त जैसा जोश है, उसकी जो उम्मीदें हैं, वो सब गांधी जी अपने तरीके से करना चाहते हैं, ना कि वैसे जैसे जनता चाहती है।
लेकिन सिद्धेश्वर भाई, हमारे सारे कार्यकर्ता और यहाँ की जनता तो पूरे जोश में है। मर्द ही नहीं, औरतें भी कहती हैं कि हम पुलिस की लाठी खाएंगे, जेल जाएंगे, गोली खाएंगे, बलिदान देंगे, पर अब पूर्ण स्वाधीनता लेकर रहेंगे।
वो तो ठीक है विश्वनाथ मेरे दोस्त, लेकिन आखिर हमें करना तो वही है ना जो हमारे नेता निर्देश देंगे।
अजी मैं नहीं मानता उन नेताओं की बात। यहां के नेता हम हैं, यहां की जनता का सामना हमें करना है, उन बड़े नेताओं को नहीं। बोलिए, हम क्या जवाब देंगे?
अब
क्या जनता इससे संतुष्ट होने वाली है कि बड़े नेता नहीं चाहते इसलिए मत करो? सिद्धेश्वर भाई, जनता में इस वक्त राष्ट्रीय भावना का उबाल आया हुआ है। लोग कुछ करने और मर मिटने को तैयार हैं। ब्रिटिश शासन का सिंहासन हिला देंगे ये लोग। इनके अंदर एक ज्वालामुखी फूट रहा है। है हिम्मत आप में इनको रोकने की? आप इनकी नहीं सुनेंगे तो ये आपको रोंद कर चले जाएंगे, शहीद हो जाएंगे, देश के लिए मर मिटेंगे।
जानता हूं, जानता हूं विश्वनाथ भाई, जनता का और नेताओं का यह असंतोष और जगहों पर भी है। सुभाष चंद्र बोस ने इसीलिए लाहौर में यह प्रस्ताव रखा था कि पूर्ण स्वाधीनता की मांग के साथ ही कांग्रेस का लक्ष्य देश में एक समानांतर सरकार की स्थापना करना होना चाहिए और इस लक्ष्य को पूरा करने के लिए उसे देश के मजदूरों, किसानों और नवयुवकों का संगठन बनाना चाहिए। लेकिन गांधी जी ने और दूसरे बड़े नेताओं ने इस प्रस्ताव को पास नहीं होने दिया।
बस इसीलिए तो अब हम लोग तय नहीं कर पा रहे हैं कि क्या करें। सिद्धेश्वर भाई, आप जानते हैं कि आज का सत्याग्रही सिर पर मशाल बांधे चलता है, उसकी पीठ पर कफन बंधा रहता है। इस वक्त सब इसी आशा में बैठे हैं कि अब तो कांग्रेस दुश्मन पर जवाबी हमला शुरू करेगी और हमारे दुश्मन उस हमले को झेल नहीं पाएंगे। उन्हें हथियार डालने पर मजबूर होना पड़ेगा और तब देश स्वतंत्र हो जाएगा।
तुम्हारी बात सही है विश्वनाथ, पर यह तो तभी हो सकता है ना जबकि कांग्रेस तुरंत अपने प्रोग्राम शुरू कर दे, जैसे हड़तालें कराने लगे, टैक्स देना बंद करा दे, समानांतर सरकार की स्थापना करे और जनता का शासन हो जाए। सच पूछो तो अंग्रेज सरकार भी डरी हुई है और वो तो ऐसी ही जवाबी कार्रवाई की उम्मीद किए है। पर क्या करूं, राष्ट्रीय नेतृत्व जिनके हाथों में है वो तो कुछ और ही सोच रहे हैं।
अरे क्या सोच रहे हैं? किसके हाथ में है राष्ट्रीय नेतृत्व? बोलो सिद्धेश्वर, किसके हाथ में है?
गांधी जी के वो अहिंसा के सिद्धांत पर अंत तक डटे रहना चाहते हैं।
ठीक है, हम तो अनुशासन से बंधे हैं, लेकिन याद रखो सिद्धेश्वर भाई, अंग्रेजी शासन इस देश से तभी जाएगा जब उसे जनता के गुस्से, जनता के बलिदान और जनता की आग का सामना करना पड़ेगा। और यह बात और है कि इसका फायदा वो उठा ले जाए जो शांति की बात कर रहे हैं।
यही होने वाला है विश्वनाथ भाई। नेताओं में इसी वजह से अलगाव हो रहा है। सुभाष चंद्र बोस जैसे नेता अब कांग्रेस से दूर जाने की बात सोच रहे हैं। उनका तो बयान अखबारों में भी छप चुका है जिसको उन्होंने विदेश से भेजा है।
क्या कहा है उन्होंने?
सुभाष चंद्र बोस ने कहा है कि अब वो समय आ गया है जब एक नए सिद्धांत तथा नई कार्य पद्धति के आधार पर कांग्रेस का आमूल पुनर्गठन किया जाए और इसके लिए नए नेतृत्व की सख्त जरूरत है।
क्या होगा ये तो भविष्य ही बताएगा। फिलहाल गांधी जी नमक बनाने का एक रचनात्मक कार्यक्रम शुरू करने वाले हैं।
गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन यानी सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के रूप में नमक कानून तोड़ने की घोषणा की। उनका विचार था,
पानी को छोड़कर नमक ही ऐसी चीज है जिस पर टैक्स लगाकर सरकार लाखों भूखों, बीमारों, विकलांगों और सब तरह से बेसहारा लोगों तक पहुंच सकती है। मानव मस्तिष्क इससे अधिक अमानुषिक कल्पना नहीं कर सकता। मनुष्य को पानी और हवा के बाद अगर नमक न मिलेगा तो जिएगा कैसे? तब सरकार को नमक पर कर लगाने का क्या अधिकार है?
गांधी जी ने वायसरॉय को पत्र लिखकर सूचना भी दे दी थी कि वो 12 मार्च 1930 को साबरमती आश्रम से दांडी के लिए कूच करेंगे। वायसरॉय ने जवाब में उन्हें सीधी सी बात लिख दी थी कि आप कानून हाथ में न लें। नमक कानून भंग होने से अशांति और अव्यवस्था फैल जाएगी और तब सरकार को कड़े कदम उठाने पर मजबूर होना पड़ेगा। लेकिन गांधी जी को इस जवाब से संतोष नहीं हुआ। वो तो कुछ और ही सोचकर इस आंदोलन को शुरू करने जा रहे थे। उनका कहना था,
भारत की जनता इस प्रकार के आंदोलनों से पूर्णतया परिचित नहीं है। यह आंदोलन एक तरह की साधना है। साधना आत्मोत्सर्ग, स्वबलिदान चाहती है। वो अपेक्षा करती है कि उससे हिंसक मन टूटे नहीं, अहिंसा के प्रण पर वो दृढ़ बना रहे। दांडी यात्रा भी एक प्रयोग है। इसके जरिए जन जन की आत्मा आलोकित हो सकती है और वो इस प्रकार के आंदोलनों में प्रशिक्षित हो सकती है।
उस वक्त सारी दुनिया की निगाह भारत पर थी। वे देख रहे थे कि बिना शस्त्रों के स्वाधीनता का संघर्ष भारत में कैसे लड़ा जाएगा। इसका उत्तर भी गांधी जी ने दिया था। उनका कहना था,
गीता में कहा गया है कि आत्मा अजर अमर है। निहत्था इंसान क्या कुछ नहीं कर सकता यदि उसे अपनी आत्मा की शक्ति पर भरोसा हो। नमक आंदोलन छेड़ने के लिए पदयात्रा करने का मेरा उद्देश्य ये है कि मैं आत्मा की शक्ति और उसके प्रकाश के दिव्य ज्योति का परिचय देना चाहता हूं जनता को। मैं हिंसा की शक्ति से डरी हुई जनता के मन में भय निकालकर उसे निर्भय और आजाद बनाना चाहता हूं। गुलामी के दमन चक्र ने भारत की जनता पर 1200 वर्षों से भय जमा रखा है। मैं उस भय को हटाना चाहता हूं। मैं जनता को ये एहसास कराना चाहता हूं कि वो बिना हथियारों के ही देश को आज़ाद करा सकती है और ख़ुद भी आज़ाद रह सकती है।
12 मार्च 1930 दांडी के लिए पदयात्रा की तैयारियां पूरी हो चुकी थीं। गांधी जी के इस अद्भुत प्रयोग को देखने के लिए देश विदेश के अनेक पत्रकार और राजनेता अहमदाबाद में इकट्ठा हो चुके थे। गांधी जी एक अधोवस्त्र पहने थे और कंधों पर एक ऊपरी वस्त्र डाले थे। उनके पीछे दो दो की पंक्ति में 79 सत्याग्रही खड़े हुए थे।
आश्रमवासियों ने उनकी आरती उतारी और जनता ने उनका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन किया। सारा अहमदाबाद उनके पीछे एक जुलूस में चल पड़ा था। गांधी जी ने चलने से पहले एक छोटा सा वक्तव्य दिया था।
यदि स्वराज्य न मिला तो या तो मार्ग में मर जाऊंगा या आश्रम के बाहर रहूंगा। यदि नमक कर न उठा सका तो आश्रम लौटने का भी इरादा नहीं है। इसलिए जब तक मैं दांडी न पहुंच जाऊं, सत्याग्रह शुरू न किया जाए।
और गांधी जी के कदम उठते ही दांडी यात्रा शुरू हो गई। अहमदाबाद में इतना बड़ा जुलूस इससे पहले कभी नहीं निकला था। बच्चों और अपंगों को छोड़कर लगभग सारा शहर इस जुलूस में शामिल था।
वंदे मातरम, वंदे मातरम, भारत माता की जय, भारत माता की जय, महात्मा गांधी की जय हो, महात्मा गांधी की जय हो, महात्मा गांधी की जय हो।
जुलूस 2 मील लंबा था। जिन्हें सड़कों पर खड़े होने की जगह नहीं मिली, वे गैलरी, छज्जों, छतों और यहां तक कि पेड़ों पर चढ़कर इस यात्रा को देख रहे थे।
गांधी जी की जय हो, गांधी जी की जय हो, गांधी जी की जय हो, साम्राज्यवाद का नाश हो, साम्राज्यवाद का नाश हो, इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद।
24 दिन की पैदल यात्रा के बाद 5 अप्रैल को गांधी जी अपने स्वयंसेवकों के साथ दांडी पहुंच गए। 6 अप्रैल 1930 सुबह के समय सब लोग गांधी जी के साथ समुद्र तट पर पहुंच गए। समुद्र तट पर जो कुछ हुआ उसका विवरण देते हुए प्रसिद्ध गांधीवादी चिंतक और दार्शनिक लुई फिशर ने लिखा है,
समुद्र तट पर पहुंचकर गांधी जी ने पहले समुद्र में गोता लगाया, किनारे पर लौटे और लहरों का छोड़ा हुआ नमक मुट्ठी में लेकर उठाया। इस तरह गांधी जी ने ब्रिटिश सरकार के उस कानून को तोड़ दिया जिसके अनुसार सरकारी ठेके के अलावा उठाया हुआ नमक रखना गैर कानूनी था। नमक उठाने के बाद गांधी जी वहां से हट गए। इसके बाद सभी लोग तसले लेकर नमक लेने समुद्र में उतर गए। निहत्थे लोगों को गिरफ्तार करने के लिए बंदूकधारी पुलिस वहां पहले से तैनात थी। उसने आनन फानन लोगों को गिरफ्तार करना शुरू कर दिया।
उधर 6 अप्रैल 1930 को ही सारे देश में अनेक स्थानों में नमक कानून तोड़ा गया। उत्तर प्रदेश, बंगाल, मुंबई, दिल्ली, बिहार सभी जगह सत्याग्रहियों के साथ पुलिस ने ज्यादती की और उन्हें पीटा।
कराची, पेशावर और मद्रास में तो गोली भी चलाई। लेकिन इस नमक आंदोलन का प्रभाव कितना जबरदस्त था, इसे जवाहरलाल नेहरू के इस एक वाक्य से समझा जा सकता है।
ऐसा मालूम हुआ जैसे कोई बटन दबा दिया गया और अचानक सारे देश में शहर, कस्बे, गांव, जिधर देखो रोज नमक बनाने की धूम मच गई थी।
नमक आंदोलन के सिलसिले में तमाम सत्याग्रहियों के अलावा जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल जैसे बड़े-बड़े नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया था, लेकिन गांधी जी को गिरफ्तार नहीं किया गया था। अब गांधी जी ने दूसरा कार्यक्रम बनाया। धरसना में नमक का सरकारी गोदाम था। गांधी जी ने तय किया कि इस गोदाम पर अहिंसात्मक धावा बोलकर नमक पर कब्जा कर लिया जाए। ब्रिटिश सरकार को अब लगा कि स्थिति बिगड़ सकती है। 4 मई 1930 की रात गांधी जी कराड़ी शिविर में सो रहे थे। रात को 12:45 पर सूरत के अंग्रेज जिला मैजिस्ट्रेट ने 30 बंदूकधारी और 2 अफसरों के साथ कराड़ी शिविर को घेर लिया। गांधी जी को जगाया गया।
मिस्टर गांधी, मैं डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट सूरत आपको अरेस्ट करने के लिए आया है। इंस्पेक्टर, गिरफ्तारी का हुक्म पढ़कर सुनाओ।
सर, चूंकि governor general in council Mohandas Karamchand Gandhi की कार्रवाई को खतरनाक मानता है, इसीलिए वह हुक्म देता है कि मोहनदास करमचंद गांधी को 1827 के रेगुलेशन 35 के तहत प्रतिबंध में रखा जाए और जब तक सरकार चाहे तब तक कैद में रखे। गांधी को तुरंत यरवदा जेल पहुंचाया जाए।
ठीक है, मैं चलता हूं, लेकिन पहले मैं प्रेस के लिए अपना बयान लिखूंगा, उसके बाद चलूंगा।
गिरफ्तारी से पहले जारी किए गए प्रेस बयान में गांधी जी ने लिखा था,
नमक सत्याग्रहियों के जत्थे की बागडोर अब सरोजनी नायडू संभालेंगी। नमक कानून व्यवहार रूप से भंग हो चुका है। अब प्रत्येक व्यक्ति जो मुकदमे का खतरा उठा सकता है, जहां चाहे जब चाहे नमक बनाने के लिए स्वतंत्र है। मेरी राय है कि कार्यकर्ता हर स्थान पर नमक बनाएं और जहां साफ नमक बनाना मुनासिब हो वहां उसका इस्तेमाल करें। इसके साथ ही वे ग्रामवासियों को नमक बनाने का तरीका समझाएं और ये भी समझाएं कि इसके लिए उन्हें दंडित किया जा सकता है। ग्रामवासियों को अच्छी तरह समझा दिया जाए कि कानून भंग सरेआम करना है, छिप कर नहीं।
गजानन भाई,
हाँ भाई विश्वनाथ।
अपने सिद्धेश्वर भाई तो नमक आंदोलन में जेल चले गए हैं। अब मेरा नंबर है, यहां का बाकी काम तुम संभालना।
चिंता ना करो भाई, आंदोलन की मशाल बुझने न पाएगी।
एक बात तो है गजानन, कि नमक आंदोलन इतना जोर पकड़ लेगा इसकी शायद ही किसी को आशा रही हो।
क्या? दरअसल विश्वनाथ भाई, अब अखबार तो तुम भी पढ़ते ही हो। गांधी जी की गिरफ्तारी मानो आग में घी का काम कर गई।
सो तो है, देश भर में हड़तालें हुई हैं, बाजार बंद हो गए हैं, व्यापार बंद हो गया है और लोग सड़कों पर आ गए।
पेशावर में तो अंग्रेज पुलिस ने मनुष्यता की भी हद पार कर दी।
वो कैसे?
वहां भी खुदाई खिदमतगार पठानों में कैसा जज्बा है भाई। पढ़ा होगा, जो लोग नमक आंदोलन में शामिल हुए थे उनको गिरफ्तार करके माफीनामे पर अंगूठा लगवा रहे थे। इस जिल्लत से बचने के लिए कुछ लोगों ने तो अंगूठा तक कटवा डाला।
हाँ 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 हाँ। और 23 अप्रैल को तो गजब हो गया गजानन भाई। पेशावर में बहादुर पठानों ने अहिंसक लड़ाई की ऐसी मिसाल पेश की कि जो कभी ना भुलाई जा सकेगी। बहादुर पठानों के जुलूस पर जब ब्रिटिश पुलिस ने गोलियां चलाई तो सैकड़ों पठान मौत की जरा भी परवाह किए बिना बंदूकों की तरफ बढ़ते गए और पुलिस ने उन निहत्थे लोगों को बड़ी बेरहमी से भून दिया।
सरकार कितना ही दमन चक्र चला ले विश्वनाथ भाई, आंदोलन थमने वाला नहीं है। कोई जगह ऐसी नहीं है जहां यह अहिंसात्मक आंदोलन न हो रहा हो। कोई 50-60 हजार लोग जेलों में बंद हो चुके हैं, जेलें भर गई हैं और सरकार को नई जेलें बनवानी पड़ रही
सच पूछो गजानन भाई तो ब्रिटिश सरकार की नींव हिलाकर रख दी है इस आंदोलन ने।
हैं।
लेकिन इससे गांधी जी की कांग्रेस पर गहरी पकड़ हो जाएगी और उसका प्रभाव तेजी से फैलने लगा है।
लेकिन नवयुवक क्रांतिकारी भी शांत नहीं बैठे हैं भाई। 18 अप्रैल को चटगांव में 74 क्रांतिकारी युवकों ने मिलकर एक ही रात में पुलिस लाइन और सरकारी भवनों पर हमला कर दिया। वो चाहते थे कि जब जनता आंदोलन करे तो लोग सिर्फ सीने पर गोली न खाएं, बल्कि ब्रिटिश हुकूमत की ताकत पर कब्जा करें।
ठीक
लेकिन पुलिस ने बाद में उन्हें घेर लिया तो वो सभी क्रांतिकारी पुलिस से लड़ते हुए शहीद हो गए।
भाई, कुछ भी कहो, हमारे नौजवानों में इस वक्त गजब की राष्ट्रीय भावना है। अब देखो लाहौर षड्यंत्र केस का क्या फैसला होता है। उसमें हमारे कई बड़े क्रांति नेता जेल में बंद हैं, उन्हें न्याय मिलना चाहिए।
अरे भाई, कैसी बातें करते हो? ब्रिटिश सरकार से न्याय की उम्मीद करना बेकार है विश्वनाथ भाई। जो कुछ हो रहा है सब नाटकबाजी है। लेकिन एक बात ब्रिटिश हुकूमत को अच्छी तरह समझ लेनी चाहिए कि उसके इन नाटकों से नौजवानों का जोश दबने वाला नहीं है। सरकार उसको जितना दबाएगी वो उतना ही उभरेंगे।
वो तो साफ नजर आ रहा है भाई, बिल्कुल साफ नजर आ रहा है।
7 अक्टूबर 1930 को लाहौर षड्यंत्र मुकदमे का फैसला सुना दिया गया। इस फैसले के अनुसार शिवराम राजगुरु, सुखदेव और भगत सिंह को फांसी की सजा दी गई थी। बाकी लोगों को काले पानी की सजा दी गई। इस फैसले से देश की जनता गुस्से से पागल हो उठी। सारे देश में सभाओं और जुलूसों का तूफान सा उठ खड़ा हुआ। सरकार ने धड़ाधड़ गिरफ्तारियां शुरू की। सभाओं और जुलूसों पर लाठियों गोलियों की वर्षा होने लगी। एक बार फिर आंदोलन पूरे जोश से भड़क उठा।
इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद। भारत माता की जय हो, भारत माता की जय हो, भारत माता की जय हो। लाठीचार्ज मारो इन्हें। भारत माता की जय हो। इनकलाब जिंदाबाद, भारत माता की।
देश में लगातार बढ़ती अशांति को देखकर आखिर ब्रिटिश सरकार ने सोचा कि क्यों ना बातचीत से मामला हल कर लिया जाए। इसलिए पहले सरकार ने गांधी जी और बाकी नेताओं को बिना शर्त जेल से छोड़ दिया। इसके बाद गांधी जी और वायसरॉय लॉर्ड इरविन के बीच बातचीत हुई, जिसे इतिहास में गांधी इरविन समझौते के नाम से जाना जाता है। इस समझौते के अनुसार ऐसे सभी राजनीतिक बंदियों को रिहा कर दिया गया जिनके खिलाफ हिंसा के आरोप नहीं थे। विदेशी कपड़ों और शराब की दुकानों पर धरना दिया जा सकेगा, बशर्ते उसमें सरकार पर दबाव न डालने की कोशिश हो। नमक बनाने की आजादी दे दी गई। लेकिन दो मुख्य शर्तें ये थीं कि गांधी जी सविनय अवज्ञा आंदोलन वापस लेंगे और लंदन की गोलमेज कॉन्फ्रेंस में भाग लेंगे। अंग्रेज सरकार का दमन चक्र पहले की तरह ही जारी रहा। क्रांतिकारियों की धरपकड़, उन पर मुकदमे चलाना और उन्हें सजाएं देना जारी रहा। चंद्रशेखर आजाद का ब्रिटिश पुलिस लगातार पीछा कर रही थी। फांसी का फंदा तो सैंडर्स हत्याकांड के बाद से ही उनका इंतजार कर रहा था। 27 फरवरी 1931, उस समय आजाद प्रयाग में थे। वो अपने साथी सुखदेव राज के साथ चौक से कटरा जाने वाली सड़क पर घूम रहे थे। अचानक वीरभद्र तिवारी ने उन्हें देख लिया और वो एकदम से भीड़ में गायब हो गया।
सुखदेव राज, वीरभद्र तिवारी ने हमें देख लिया है। जब से उसे हमने दल से निकाला है, वो हमारा दुश्मन बन गया है।
तो हम यहां से खिसक चलते हैं।
हाँ, अल्फ्रेड पार्क चलो।
हेलो हेलो, विशेषर सिंह, मैं वीरभद्र तिवारी। सुनो, चंद्रशेखर आजाद और सुखदेव राज को मैंने अभी अभी देखा है, वो एल्फ्रेड पार्क के अंदर गए हैं। सुनो, जल्दी करना, हाँ? और मेरा इनाम। हाँ।
सुखदेव राज, एल्फ्रेड पार्क में अचानक पुलिस? लगता है वीरभद्र ने अपना काम कर दिया।
चलिए निकलिए यहां से।
सुखदेव राज, तुम जाओ, मेरे पास वक्त कम है, मेरे कारण तुम भी खतरे में पड़ जाओगे। जाओ।
नहीं, मैं आपको कैसे अकेले छोड़कर जा सकता हूं?
सुखदेव, देर मत करो, पुलिस पार्क के अंदर आ चुकी है। भागो, निकलो, निकलो।
डालचंद, तुम तो चंद्रशेखर आजाद को पहचानते हो, क्या यही है वो?
हाँ, यही है। Not power साहब को इशारा कर दे।
Hey, who are you? तुम कौन है? ओह, इसने अपने को गोली मार लिया। मैं तो इसको जिंदा पकड़ना चाहता था।
नजदीक मत जाना साहब, अगर जिंदा हुआ तो बहुत खतरनाक है ये। आप ठीक है, मर गया।
चंद्रशेखर आजाद कहा करते थे कि मैं आजाद हूं, आजाद ही रहूंगा। पुलिस जीते जी मुझे कभी न पकड़ पाएगी। अपनी शहादत देकर उन्होंने ये सच कर दिखाया। स्वतंत्रता की वेदी पर देश का एक और सपूत बलिदान हो गया।
मातृभूमि की बलिवेदी पर हंसते हंसते, मातृभूमि की बलिवेदी पर हंसते हंसते, चढ़ा गए जो शीश वीर बलिदानी, चढ़ा गए जो शीश वीर बलिदानी, छाती पर लिख गए वो ही काल की आजादी की अमर कहानी, आजादी की अमर कहानी।
Swadheenta Ki Amar-Gaatha. अभी आप देश की स्वाधीनता के लिए किए गए त्याग, बलिदान और संघर्ष की अनगिनत सुनी अनसुनी कहानियों पर केंद्रित हमारे इस विशेष धारावाहिक की 18वीं कड़ी सुन रहे थे। लेखक थे डॉक्टर हरि कृष्ण देवसरे और निर्देशक थे वीरेन मुंशी। नाटक में भाग लेने वाले कलाकार थे Banwari Taneja, SM Zaheer, Keemti Anand, Subhash Gupta, Manoj Bhatnagar, Munish, Mohanlal Sharma, S Ralte और शोभना जगदीश। कल इसी समय इस धारावाहिक की 19वीं कड़ी प्रसारित की जाएगी।